लोगों को एक एज में स्ट्रेस और टेंशन के कारण कोई ना कोई लत लग जाती है। ज़्यादातर लोग ऐसे केसेस में स्मोक करना पसंद करते हैं और स्मोक की ही लत लग जाती है कि स्ट्रेस हुआ स्मोक कर लो। और ये लत ऐसी होती है कि चाहे फिर कोई भी समझा दे, हमसे ये लत छूटती ही नहीं। इतना भी कह दे कि तुम्हारी ज़िंदगी के लिए अच्छा है, तुम अपनी ज़िंदगी क्यों ख़राब कर रहे हो, फिर भी लोगों को समझ नहीं आता है। ऐसे में अब गवर्नमेंट ने एक फैसला लिया है कि ज्ञान देने से तो लोग स्मोकिंग छोड़ नहीं रहे हैं। सिगरेट के पैकेट्स पर बड़ा-बड़ा लिखवा दो या पिक्चर्स लगवा दो तो भी लोग मान नहीं रहे हैं। इन्हें लालच दो तो शायद ये स्मोकिंग छोड़ दे। यही कारण है कि सरकार ने एक मुहिम की शुरुआत की है जिसमें स्मोकिंग छोड़ने के लिए आदमियों को बीस हजार और प्रेग्नेंट औरतों को चालीस हजार का इनाम दिया जाएगा। ये मुहिम फिलहाल यूके ने शुरू की है और वहां पर एक करोड़ रुपया सैंक्शन भी हो गया है नॉन स्मोकर्स को देने के लिए। नॉन स्मोकर्स को पहले ये प्रूव करना होगा कि वो इतने टाइम से स्मोकिंग नहीं कर रहे हैं, स्मोक उन्होंने छोड़ दिया है, उनके टेस्ट किए जाएंगे और एक बार अथॉरिटीज़ संतुष्ट होगी उसके बाद ही उन्हें इनाम दिया जाएगा। यूके अथॉरिटीज़ का मानना है कि यंगस्टर्स और जो जनरेशन है आज की, उन्हें ज्ञान देकर बहुत समझा लिया, वो स्मोक नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में अगर पैसों का लालच होगा और अच्छा पैसा दिया जाएगा तो फिर हो सकता है कि वो स्मोक छोड़ दे। आपको क्या लगता है, अगर इस तरह की मुहिम आएगी तो यहाँ इंडिया में लोग स्मोक करना छोड़ेंगे या फिर इन पैसों के लिए थोड़े टाइम तक स्मोक छोड़ देंगे और उसके बाद फिर से स्मोक करना शुरू कर देंगे? लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि यूके में स्मोक छुड़वाने के लिए सरकार पैसा तक देने के लिए तैयार है और यहाँ इंडिया में हमारे सुपरस्टार जिन्हें करोड़ों लोग फॉलो करते हैं, यानी कि अक्षय, अजय और शाहरुख, ये लोग पैसा लेकर यूथ को नशा बेच रहे हैं।